कैसे आप सभी लोग, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with Yogesh में। आज हम लोग देखेंगे बच्चों कुछ महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स के क्वेश्चन जो हाल फिलहाल के दिनों में चर्चा में रहे हैं, ठीक है। करंट अफेयर्स चूंकि R O A R O mains के एग्जाम भी, मेंस का एग्जाम आपका इसी माह होना है और आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अगस्त एंड तक तो एटलीस्ट करंट अफेयर्स को कवर कर देना, ठीक है। सितंबर 10-15 तक कोई इंपॉर्टेंट फैक्ट होगा तो वही चेक करना, अदरवाइज पूरा मतलब सितंबर कवर करने की जरूरत है नहीं। कुछ ऐसा नहीं बहुत हाईलाइटेड जो क्वेश्चन होता है उसी को आपको देख के जाने की जरूरत है, ठीक है। बाकी जो भी आपका चूंकि एसआई का एग्जाम है वहाँ पे भी करंट अफेयर्स कवर होगी, कनिष्ठ सहायक का होगा आपका वहाँ कवर होगी, सभी एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें ये करंट अफेयर्स, मतलब ये क्वेश्चन रहते हैं करंट अफेयर्स के, ठीक है। कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट मैं आपको करा देता हूँ, वो देख लीजिएगा, छोटी सी क्लास रहने वाली है, ठीक है। देखो एक्सरसाइज, एक्सरसाइज काजिंद लिखो किन दो देशों के बीच होती है, ठीक है। एक्सरसाइज काजिंद, एक्सरसाइज काजिंद, काजिंद जो अभ्यास है बच्चों भारत और कजाकिस्तान के बीच होता है, ठीक है। काजिंद एक सैन्य अभ्यास है बच्चों, किस किस के बीच होता है? भारत और कजाकिस्तान के बीच। तो इसमें लिखो एक्सरसाइज काजिंद किसके मध्य होता है? भारत प्लस कजाकिस्तान के बीच, ठीक है। लिखो भारत और कजाकिस्तान के मध्य। तो अगर अभी कभी क्वेश्चन आपसे पूछता है कि एक्सरसाइज काजिंद किसके मध्य होता है, तो आपका सीधा सीधा आंसर होना चाहिए भारत और कजाकिस्तान के मध्य एक्सरसाइज काजिंद का आयोजन किया जाता है प्रत्येक वर्ष, ठीक है। अगला लिखो, भारत की पहली सरकार द्वारा वित्त पोषित मल्टी मॉडल एआई पहल, यानी आजकल आपने सुना होगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत ज्यादा चर्चा में है बच्चों, और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वजह से आपने देखना एक ऐसा समय आएगा कि मतलब चीजें आपको देखना टेक्नोलॉजी इतने आगे पहुंच चुकी है, इंटेलिजेंस यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, ठीक है। तो एक मानव को रिप्लेस करने का कार्य कर रहा है, यानी जो ह्यूमन अपने आप में मानव की बौद्धिक क्षमता है उसको भी रिप्लेस करने की कोशिश कर रही है टेक्नोलॉजी, ठीक है। तो एआई बच्चों बहुत ज़्यादा चर्चा में रहने वाला है। एआई आपके हर फील्ड में, आपके घर, ऑफिस, हर जगह, आपके प्रत्येक मतलब जो दिन की दिनचर्या है उसमें एआई शामिल होने वाला है। तो भारत सरकार ने अपना एक पहला वित्त पोषित, यानी भारत सरकार उसको फाइनेंस करेगी, मल्टी मॉडल यानी एक से ज़्यादा उसमें चीज़ें रहेंगी, तो वो एआई का नाम क्या दिया गया है, वो दिया गया है बच्चों भारत जेन, यानी भारत की पहली सरकार द्वारा वित्त पोषित मल्टी मॉडल एआई पहल है भारत जेन, ठीक है। यानी भारत जनरेशन वाली बात जो करते हैं, भारत जेन अगर क्या है पूछेगा तो लिखो भारत जेन, भारत जेन ये है क्या अगर पूछता है तो एआई पहल है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पहल, ठीक है। एआई पहल कैसी पहल है ये? भारत सरकार द्वारा वित्त पोषित, ठीक है, लिखो सरकार द्वारा वित्त पोषित पहली सरकार द्वारा वित्त पोषित, यानी इसको फाइनेंस कौन कर रहा है, सरकार कर रही है, ध्यान रखना है, ठीक है। वो पहली पहली मल्टी मॉडल, मल्टी मॉडल पहल है, ठीक है। तो अगर आपसे कभी ये पूछता है कि ये क्या है, तो आपका आंसर सीधे सीधे आपका बन जाएगा कि भारत सरकार द्वारा ये अपने आप में सरकार द्वारा वित्त पोषित पहली क्या है बच्चों, ये मल्टी मॉडल एक प्रकार से पहल है, इस चीज को आप लोग ध्यान में रखना, यह भारत जेन इसको बोला गया है, ठीक है। अगला लिखो, जो क्रूज भारत मिशन है, क्रूज भारत का मिशन है बच्चों क्रूज पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए, यानी आपने देखा होगा क्रूज होता है बच्चों, उसको एक भारत सरकार ने क्रूज भारत मिशन लॉन्च किया है, ये चल रहा है बच्चों, ठीक है। क्रूज भारत मिशन ये किस चीज के लिए? क्रूज पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए, क्रूज पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए। अब आप कहोगे क्या होता है, आपने देखा होगा ना क्रूज होता है, जैसे आप जैसे नाव वगैरह देखते हैं, इसी प्रकार से जो हमारा वाटर का इलाका होता है उसमें एक प्रकार से क्रूज होते हैं। आप नेट वगैरह में सर्च करना, उसमें आपको सारी फैसिलिटीज मिलेंगी, उसमें रहने, खाने, ट्रैवल करने, सब चीज़ की व्यवस्थाएं रहेंगी। आप बाई मतलब वाटर यानी सी के रास्ते आप एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं उसमें। तो क्रूज पहल को पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार ये चला रही है, ठीक है। अगला लिखो बच्चों, सोनी पिक्चर्स एंटरटेनमेंट के नए सीईओ बने हैं रवि आहूजा, जो कि भारतीय मूल के हैं। तो ठीक है, लिखो सोनी पिक्चर्स एंटरटेनमेंट के नए CEO, Sony Pictures, Sony Pictures Entertainment के नए सीईओ, ठीक है, एंटरटेनमेंट के नए सीईओ, नए सीईओ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बने बच्चों सोनी के, ठीक है। तो ये कौन बने हैं, भारतीय मूल के हैं, इनका नाम है रवि आहूजा, ठीक है, लिखो रवि आहूजा, रवि आहूजा। कभी कभी पूछता है ना, जैसे इंटरनेट से कभी गूगल का पूछता है, कभी किसी का पूछता है, मे बी आपके एग्जाम में सोनी एंटरटेनमेंट का पूछ दे, तो रवि आहूजा इनके नए सीईओ बने जो कि भारतीय मूल के हैं। इसके अलावा बच्चों हाल ही में दादा साहब फाल्के पुरस्कार देने की घोषणा की गई है, वो की गई है मिथुन चक्रवर्ती को, ठीक है। पुराने बॉलीवुड हीरो हैं, आपने देखा होगा उनकी कई मूवीज, तो लिखो दादा साहब फाल्के, मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, ठीक है। फाल्के पुरस्कार किसको देने की घोषणा की है, पुरस्कार देने की घोषणा, यानी इनको मिलेगा, ठीक है, देने की घोषणा किसको हुई है, मिथुन चक्रवर्ती को, ठीक है। मिथुन चक्रवर्ती को क्या देने की घोषणा की गई है बच्चों, दादा साहब फाल्के पुरस्कार, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आपका पेपर में आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दादा साहब फाल्के पुरस्कार पूछता है, अब इससे पहले किसको मिला, शायद रेखा को मिला है इससे पहले, ठीक है। उससे पहले वाहिदा रहमान को मिला, चेक कर लेना एक बार कि इनसे पहले में भी मुझे जहां तक ध्यान में आ रहा रेखा जी को मिला, उससे पहले वाहिदा रहमान को मिला है, वो चेक करते रहना, उससे पहले शायद रजनीकांत को मिला। तो दादा साहब फाल्के पुरस्कार बच्चों इस फील्ड का सबसे बड़ा एक प्रकार से अवार्ड माना जाता है। 1969 के समथिंग इसकी शुरुआत हुई थी। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला आपका, ये ध्यान में रखना है, ठीक है।
अगला लिखो, international Indian film academy awards 2024 हुए हैं बच्चों, शायद दुबई अबू धाबी में कहीं हुए हैं, ठीक है। देखो इंटरनेशनल, इसमें पूरा एक वो लिख लेना आप हेडिंग टाइप की, तो हेडिंग क्या लिखते हो अभी बताता हूँ। देखो इंटरनेशनल, तो क्योंकि जो ये फिल्म फेस्टिवल पुरस्कार होते हैं वो भी क्वेश्चन में पूछ देता है बच्चों को भी। लिखो international Indian film academy award, international पूरा लिखना है, इंडियन फिल्म एकेडमी अवार्ड्स 2024, समझ जाओगे ना क्या लिखा है, हिंदी में लिख लेना इसको पूरा। इंटरनेशनल मतलब आप पूरा फुल फॉर्म लिखना है इसका, international Indian film academy award 2024। इसमें बच्चों ये हुआ है इस बार अबू धाबी में इसका आयोजन किया गया था। कहाँ पे किया गया था आयोजन इसका? अबू धाबी में हुआ, ठीक है। लिखो यूएई ना, अबू धाबी में आयोजन हुआ इसका। अगर क्वेश्चन ये पूछता है कि इंडियन फिल्म फेस्टिवल जो अवार्ड्स हैं बच्चों, एकेडमी अवार्ड्स 2024 का आयोजन कहाँ पे किया गया? अबू धाबी में इसका आयोजन हुआ, आप लोग ये ध्यान में रखना है, ठीक है। इसमें आप लोग ये ध्यान में रखना बच्चों, सर्वश्रेष्ठ जो इसमें अभिनेता है वो शाहरुख खान को मिला, जबकि रानी मुखर्जी को अभिनेत्री के रूप में चुना गया, ठीक है। लिखो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता, सर्वश्रेष्ठ जवान मूवी के लिए मे भी इनको दिया गया है, ठीक है, अभिनेता, हाँ, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री, ठीक है, ये मिला रानी मुखर्जी को। कभी कभी पूछ देता है ये वाला क्वेश्चन, ठीक है, और ये मिला शाहरुख खान को। तो इंटरनेशनल जो अपने आप में इंडियन फिल्म एकेडमी अवार्ड्स हैं, ये 2024 अबू धाबी में इनका आयोजन किया गया। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता शाहरुख खान, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री अभिनेत्री रानी मुखर्जी, ठीक है। सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड इसमें एनिमल, एनिमल को दिया गया बच्चों, ठीक है। सर्वश्रेष्ठ फिल्म लिखो, सर्वश्रेष्ठ फिल्म ये मिला एनिम, एनिमल को। किसको दिया गया? एनिमल को दिया गया, ये भी ध्यान में रखना, ठीक है। एक इससे भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बताता हूं। हाल ही में बच्चों तीन सुपर कंप्यूटर लॉन्च किए गए हैं, वो राष्ट्र को समर्पित किए गए भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा। उनका नाम दिया गया है बच्चों Param Rudra super computer. Most important कर देना इस क्वेश्चन को, ठीक है। लिखो, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा तीन सुपर कंप्यूटरों को राष्ट्र को समर्पित किया गया है। तीन सुपर कंप्यूटर राष्ट्र को समर्पित किए गए हैं, ठीक है, राष्ट्र को समर्पित। तो इनका नाम क्या दिया गया अगर क्वेश्चन पूछता है तो परम रुद्र सुपर कंप्यूटर इनका नाम दिया गया। मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना बच्चों, परम रुद्र सुपर कंप्यूटर इनका नाम दिया गया है, ठीक है। लिखूं परम रुद्र, ये क्वेश्चन आना है आपका, ठीक है, सुपर कंप्यूटर। ये तीन राष्ट्र को समर्पित कंप्यूटर है बच्चों, परम रुद्र सुपर कंप्यूटर। ये जो है बच्चों तीन अलग-अलग शहरों में इनको वो किया गया, स्थापित किया गया। एक पुणे में, एक संभवतः दिल्ली में और एक कोलकाता में। अब चेक करना पड़ेगा इसको। तो ये तीन अलग-अलग शहरों में है बच्चों, ये दिल्ली, पुणे और कोलकाता में स्थापित किए गए हैं। तो लिखो पूरा परम सुपर कंप्यूटर तीन शहरों में स्थापित है।
तीन शहरों में स्थापित है, ठीक है। और ये तीन शहर कौन कौन से हैं ये चेक करना। एक है आपका दिल्ली, दूसरा है पुणे और तीसरा है कोलकाता, ठीक है। तीसरा कौन सा है? कोलकाता, यानी वेस्ट बंगाल में, महाराष्ट्र में और दिल्ली में, ठीक है। यानी पुणे, कोलकाता और दिल्ली में इसको क्या किया गया बच्चों, तीन शहरों में स्थापित किया गया। तीन सुपर कंप्यूटर हैं, 130 करोड़ की इसमें लागत आई है ये बताया जा रहा है। और इसकी जो क्षमता है बच्चों वो है 1.3 पेटाफ्लॉप्स, ठीक है। इसकी क्षमता कितनी है? 1.3 पेटाफ्लॉप्स, ठीक है, क्षमता 1.3 पेटाफ्लॉप्स, ठीक है, ये इसकी क्षमता है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लिखना, परम सुपर कंप्यूटर के बारे में क्वेश्चन पूछेगा आपसे, ठीक है। अगला लिखना बच्चों, जापान के नए प्रधानमंत्री किसको बनाया गया? शिगेरू इशिबा को, ठीक है। ये पहले वहां पे डिफेंस मिनिस्टर थे। अब आप कहोगे सर उनके प्रधानमंत्री का हमारे एग्जाम में क्या काम है? एग्जाम में आपका ये काम है बच्चों, मैं आपको बताता हूँ, चूंकि जापान के साथ भारत के संबंधों के दृष्टिगत, ठीक है, जैसे भारत के एक ठीक संबंध उनके साथ हैं, तो इसी वजह से क्वेश्चन भी आपके पूछते हैं, ये ध्यान में रखना आप लोग। तो अगला क्वेश्चन आप लोग लिख लो, जापान के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है, ठीक है, यानी कौन जापान के हाल ही में नए प्रधानमंत्री बने हैं, ये क्वेश्चन भी आपका पूछा जा सकता है। तो वो इससे पहले वहां पे डिफेंस मिनिस्टर थे, ये ध्यान रखना, ठीक है। वहां पे क्या थे? रक्षा मंत्री हुआ करते थे। तो लिखो जापान के नए पीएम बने बच्चों शिगेरू इशिबा, ठीक है, लिखो जापान के नए पीएम शिगेरू इशिबा, ठीक है, शिगेरू इशिबा कौन बने हैं? जापान के नए प्रधानमंत्री बने, ये ध्यान रखना। अगला लिखो, एशिया पावर इंडेक्स में भारत की रैंक कौन सी? थर्ड है, ठीक है। अभी हाल ही में ऑस्ट्रेलिया स्थित एक संस्था है, उसने जारी किया है एशिया पावर इंडेक्स में भारत की रैंक उसने थर्ड बताई है, ठीक, भारत थर्ड है, ठीक है, तीसरी रैंक पर आया है। ऑस्ट्रेलियन ऑस्ट्रेलिया बेस्ड एक संस्था है, उसने रैंक जारी की, ये भी ध्यान में रखना है, ठीक है। अगला लिखो, पुणे एयरपोर्ट का नया नाम क्या रखा गया है बच्चों? जगत गुरु संत तुकाराम एयरपोर्ट। एक एयरपोर्ट है बच्चों, उसका नाम जगत गुरु संत तुकाराम के नाम पे रखा गया है, ठीक है, लिखो जगत गुरु संत तुकाराम एयरपोर्ट, ठीक है, ये इसका नाम किस किसका नाम है? पुणे एयरपोर्ट का नाम रखा गया है। पुणे एयरपोर्ट का नाम जगत गुरु संत तुकाराम एयरपोर्ट के नाम पे रखा गया, ये भी ध्यान में आप लोग रखना, ठीक है। अगला लिखो, मन किया एक समुदाय है बच्चों, मन की वैसे लिखने की जरूरत है ओडिशा में, खैर छोड़ दो इसको, स्किप कर दो, ठीक है। एक भारत सरकार में वन एवं पर्यावरण मंत्रालय जो है उसने नगर योजना लॉन्च की है, ठीक है। वो किस चीज से संबंधित अगर आपसे पूछता है नगर वन योजना, तो शहरों में क्या है बच्चों, फॉरेस्ट इलाके को बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो लिखो नगर वन योजना का संबंध किस मंत्रालय से है?
नगर वन योजना का संबंध किस मंत्रालय से है? तो नगर वन योजना जो चल रही है बच्चों, शहरी इलाकों में हरियाली बढ़ाने के उद्देश्य से जो पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय से संबंधित है। ठीक है, लिखो पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, जलवायु परिवर्तन मंत्रालय से संबंधित है। शहरी इलाकों में फॉरेस्ट एरिया को बढ़ाने के लिए, तो इसका उद्देश्य क्या है? शहरी क्षेत्रों में हरियाली बढ़ाने के उद्देश्य से, ठीक है, हरियाली बढ़ाने के उद्देश्य से इसको शुरू किया गया है नगर वन योजना। ठीक है, अगला लिखो शंख एयर, जो कि भारत के विमानन मंत्रालय ने, नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने एक नया जो एयरलाइन है उसको मंजूरी दी है। तो शंख एयरलाइन चलेगी बच्चों, नई एयरलाइन है जो कि यूपी के अंदर चलेगी। ठीक है, लिखो हाल ही में, हाल ही में किस नई एयरलाइन को मंजूरी दी गई है? शंख एयरलाइन एक नई, ये दिल्ली के, ये यूपी के शहरों में चलेगी, ये शंख एयरलाइन को मंजूरी मिली है। ठीक है, लिखो हाल ही में किस एयरलाइन को मंजूरी दी गई है? शंख एयरलाइन। ठीक है, ये देखना। अगला लिखो आप लोग, यहाँ पर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स द्वारा भारतीय फिल्म उद्योग में सबसे शानदार अभिनेता के रूप में किसको मान्यता दी गई है? ये दी गई तो चिरंजीवी, साउथ के एक हीरो हैं बच्चों, उसको गिनीज वर्ल्ड ऑफ में जो अपने आप में एक नाम दिया गया कि भारतीय जो फिल्म इंडस्ट्री है उसके सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के रूप में चिरंजीवी जी को क्या मिला है बच्चों? सबसे शानदार अभिनेता गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स द्वारा। लिखो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स द्वारा, गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स द्वारा किसे, गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स द्वारा किसे, गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स द्वारा किसे भारतीय फिल्म उद्योग का सबसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के रूप में मान्यता दी गई है? भारतीय फिल्म उद्योग में सर्व, सबसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के रूप में मान्यता दी गई, इसका आंसर हो जाएगा बच्चों चिरंजीवी। ठीक है, अगला लिखो ऑस्कर 2025 के लिए भारत की ऑफिशियल एंट्री के रूप में कौन सी मूवी को मिला है? लापता लेडीज। ठीक है, लिखो ऑस्कर 2024 हेतु, 25 हेतु, ऑस्कर 2025 हेतु भारत की ऑफिशियल एंट्री, भारत की ऑफिशियल एंट्री यानी किस मूवी को ऑफिशियल एंट्री मिली है उसके नॉमिनेशन के लिए? लापता लेडीज। ठीक है, लापता इसको मिली है बच्चों, लापता लेडीज जो है इसको ऑफिशियल एंट्री मिली हुई है किस चीज के लिए, ये ध्यान रखना आप लोग। लापता लेडीज ऑस्कर में ऑफिशियल एंट्री भारत की। ठीक है, लिखो लापता लेडीज, इसको ऑफिशियल एंट्री मिली है ऑस्कर के लिए। और अंतिम क्वेश्चन लिखो, राष्ट्रमंडल खेल 2026 का आयोजन कहाँ पे किया जाएगा बच्चों? ग्लासगो स्कॉटलैंड में। ठीक है, कॉमनवेल्थ गेम्स 2026 का आयोजन लिखो, राष्ट्रमंडल खेल 2026 का आयोजन, कॉमनवेल्थ बोलते हैं इसको, ठीक है इंग्लिश में। ये हुआ होगा बच्चों ग्लासगो में। कहाँ पे होगा? ग्लासगो, ब्रैकेट में लिखो स्कॉटलैंड। ये क्वेश्चन इसलिए भी आ सकता है, ब्रैकेट में स्कॉटलैंड लिखना, ये क्वेश्चन इसलिए भी आ सकता है क्योंकि ये आयोजन पहले ऑस्ट्रेलिया में होना था बच्चों, विक्टोरिया में। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में इसका आयोजन किया जाना था, लेकिन वहां पे चीज़ों की महंगे होने की वजह से, ठीक है, ऐसा तर्क दिया जा रहा है या बताया जा रहा है कि चीज़ें एक्सपेंसिव होने की वजह से वहाँ पे पॉसिबल नहीं हो पा रहा है, तो ग्लासगो स्कॉटलैंड में इसको शिफ्ट कर दिया गया, तो 2026 में क्या होंगे अपने आप में कॉमनवेल्थ गेम्स होंगे, ठीक है। ये थे कुछ हाल फिलहाल के दिनों के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स के क्वेश्चन। आई होप कि आप लोग इसको रिवाइज करेंगे, एक दो बार आप लोग देखेंगे, देन उसके बाद आप इसके दिमाग में रखेंगे, क्या पता एक आध क्वेश्चन आपका आ जाए, स्पेशली सुपर कंप्यूटर वाला, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले सेशन पे, अपना ध्यान रखिएगा। Thank you.